Hello friends, welcome to Creative Life. आज हम लोग जो है क्लास थ्री की बुक से देखेंगे चैप्टर नंबर आठ, जिसका नाम है रेखाएँ। इसमें हम रेखाओं के बारे में सीखेंगे कि रेखाएँ कितनी होती हैं, किस प्रकार से होती हैं और रेखाओं से क्या-क्या आकृतियाँ बनती हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पाठ आठ रेखाएँ हैं। तो चलिए इसमें जो है आलिया और मंगलू ने कुछ रेखाएँ खींची हैं, इन्हें पहले देखते हैं। ये रेखाएँ जो है आलिया ने खींची हैं, ठीक, आप देख रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पर जो है मंगलू ने भी जो है कुछ रेखाएँ खींची हुई हैं। आप देख रहे हैं इन रेखाओं को, ये रेखाएँ सीधी रेखाएँ हैं, इसमें कहीं घुमाव नहीं है। लेकिन ये रेखाएँ, जितनी भी रेखाएँ खींची गई हैं, इसमें जो है घुमाव है। चलिए इनमें क्या कोई अंतर आपको दिखाई पड़ रहा है? हाँ, आलिया की रेखाएँ सीधी हैं और मंगलू की रेखाएँ जो है टेढ़ी मेढ़ी और घुमावदार हैं। तो सीधी रे जो खींची गई रेखाएँ होती हैं उनको क्या कहते हैं हम? सरल रेखा कहते हैं। और जो घुमावदार रेखाएँ होती हैं उनको हम क्या कहते हैं? वक्र रेखा कहते हैं। तो हमने क्या सीखा? हमने सीखा कि जो सीधी रेखाएँ होती हैं उनको सरल रेखा कहते हैं और जो घुमावदार घुमावदार रेखाएँ होती हैं उनको जो है हम वक्र रेखा कहते हैं। चलिए अब तुम भी अपनी पेंसिल की नोक से ऐसे चिन्ह पास पास बनाकर आगे बढ़ाओ। तो यहाँ पर देखिए चित्र है, मतलब चिन्ह लगा हुआ है, बिंदु है। इन बिंदुओं को मिलाते हुए हम यहाँ से धीरे धीरे आगे बढ़ाएँगे। आप देख रहे हैं एक सीधी रेखा सरल रेखा तैयार हो जा रही है। अरे ये तो सरल रेखा व वक्र रेखा बन गई। तो ठीक इसी प्रकार से आप इनको भी ऐसे मिलाएँगे तो ये जो रेखा तैयार हो जाएगी ये क्या हो जाएगी? सीधी रेखा, जिसमें कोई घुमाव नहीं होगा, इसको सरल रेखा भी कहते हैं। और जब आप इसको मिलाएंगे तो ये जो है घुमावदार रेखा होगी, जिसमें आपको घुमाव देखने को मिलेगा। और इन रेखाओं को हम क्या कहेंगे? वक्र रेखा कहेंगे। तुमने देखा कि रेखा जो कि बिंदुओं से ऐसे चिन्हों से मिलकर बनती है, इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें हम बिंदु कहते हैं, पॉइंट। तो ये बिंदुओं से मिलकर जो रेखा बनती है वो होती है, जो भी रेखाएं बनती हैं वो किससे मिलकर बनती हैं? बिंदुओं से मिलकर बनती हैं। और जो सीधी होती है उसे क्या कहते हैं? सरल रेखा कहते हैं। और जो घुमावदार होती है उन्हें वक्र रेखा कहते हैं। अब हमको अपने परिवेश में सरल रेखाएं और वक्र रेखाएं कहाँ कहाँ हैं देखना है और उनको जो है कॉपी पर लिखना है। तो समय सारणी में खींची गई रेखाएं जो होती हैं वो सरल रेखा होती हैं, जो एक सीधी रेखा होती है। पुस्तक के किनारों की सहायता से खींची गई रेखा जो होती है वो सरल रेखा होती है। जब आप पुस्तक के किनारे को खींचेंगे तो उसमें जो है आपको एक सीधी रेखा मिलेगी। रस्सी के एक कोने को पकड़कर हिलाने पर हमको जो है वक्र रेखा प्राप्त होती है। जब कोई आप रस्सी लेंगे और उसको हिलाएंगे तो इस प्रकार से आपको वक्र रेखा मिलेगी।
चलिए आओ देखें। एक रस्सी के एक कोने को जो है रिंकू और दूसरे कोनों, कोने को जो है सलमा ने पकड़कर लहराया। देख रहे हैं यहाँ पर रिंकू खड़ा है और यहाँ पर जो है सलमा खड़ी है, तो इन्होंने पकड़ के इसको लहराया तो क्या हो गया, यहाँ पर वक्र रेखा बन गई। ठीक है, लहराने पर क्या हो गया, वक्र रेखा बन गई। अब उसके बाद जब खींचा तो क्या हो गया, तो जब खींचे तो इन्होंने, आप देख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर जो है सरल रेखा बन गई। ठीक, तो ये हो गई सरल रेखा और उसके बाद जो घुमावदार रेखा है वह हो जाएगी हमारी वक्र रेखा। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अब तुम अपनी कॉपी पर विभिन्न रेखाएँ खींचो। अब जो है आप अपनी कॉपी पर विभिन्न प्रकार की आकृतियों को लो लेकर उसके जो है चारों तरफ की संरचना है उसको हमको खींचना है। जैसे यहाँ पर एक बोतल है, इसके चारों तरफ जो है एक रेखा खींची जा रही है, तो ये होगी वक्र रेखा। ठीक, और एक पुस्तक के चारों तरफ जो है ऐसे रेखाएँ खींची जा रही हैं, तो ये होगी सरल रेखा। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर इंचकेल से जो रेखा खींची जा रही है तो ये जो होगी, यह क्या होगी, स्केल जिसको बोलते हैं आप, ये होगी सरल रेखा। और उसके बाद यहाँ पर भी आप देख रहे हैं डायस है, तो यहाँ पर भी जो है हमारी सरल रेखा ही मिलेगी। और यहाँ पर जो हमको रेखा प्राप्त होगी ये हमको वक्र रेखा प्राप्त होगी। तो सोचो, अगर हमें किसी निश्चित लंबाई की रेखा खींचनी हो तो हम क्या करेंगे, मतलब हमको किसी निश्चित लंबाई में हमको रेखा खींचनी है तो उसके लिए हम क्या करेंगे। आलिया, हम उस लंबाई की किसी वस्तु की सहायता से पेंसिल से एक रेखा खींच देंगे, जैसा कि किताब के किनारे की मदद से रेखा खींचने पर किताब की लंबाई की रेखा बन जाएगी। तो ये भी सही बात है, अगर हमको किसी माप से जो है खींचना है तो हम उस माप को ले लेंगे और उसी की लंबाई में खींच देंगे। और सोचो, पटरी की सहायता से किसी लंबाई की रेखा को खींचना हो तो हम कैसे खींचेंगे, तो पटरी की सहायता से आप निश्चित माप को खींच सकते हैं, आपको जितना चाहिए उतना एक्चुअल में आप माप निकाल सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, आओ करके देखते हैं इसको। यदि हमें पाँच सेंटीमीटर की रेखा खींचनी है तो हम पेंसिल को पहले पटरी या फिर जिसको आप स्केल कहते हैं के शून्य बिंदु पर, यहाँ पर आपने पहले पटरी रखनी है, उसके बाद यहाँ से शून्य बिंदु होगा, शून्य बिंदु से हमको चलना है, फिर आगे पाँच सेंटीमीटर तक जाना है, तो यहाँ तक हम जो है गिन लेंगे पाँच खाने, तो पाँच सेंटीमीटर तक की रेखा को हम खींच देंगे, तो हमारी जो रेखा हो जाएगी वह जो है पाँच सेंटीमीटर की रेखा हो जाएगी। चलिए इस प्रकार आप जो है पाँच सेंटीमीटर के रेखाखंड को अपने आप आसानी से खींच लेंगे। तो आइए देखते हैं, इस प्रकार हमें पाँच सेंटीमीटर लंबाई की रेखा प्राप्त हो जाएगी।
अब तुम अपने परिवेश में उपलब्ध वस्तुओं के चारों ओर पेंसिल घुमाकर उससे बनी आकृतियों को देखो। चलिए अब हम देखते हैं माचिस का डिब्बा, जो डिब्बी होती है के आकार के किनारे की आकृति आप देख रहे हैं, इस प्रकार से माचिस का डिब्बा होता है, आपने देखा होगा। तो ये जो होता है इसे क्या कहते हैं, इसको आयत कहते हैं। पतंगी जो आप लोग जो है रस्सी में बांध कर घर पर सजावट के लिए लगाते हैं, उसके किनारों को अगर आप मिलाएंगे इस प्रकार से, आपको जो है एक त्रिभुज जैसी संरचना मिल जाएगी। इसको क्या कहते हैं, त्रिभुज कहते हैं। पासा, पासा जानते हैं जिसकी लंबाई चौड़ाई दोनों जो है बराबर होती है। यहाँ पर इतना लंबा होगा, जितना लंबा होगा ये उतना ही यहाँ पर चौड़ा भी होगा। इस प्रकार से जो संरचना बनेगी इसको वर्ग कहेंगे। और किसी सिक्के के किनारे को अगर आप मिलाएंगे इस प्रकार से, रेखा जब बिंदुओं को मिलाकर एक अपनी रेखा बना देंगे तो यह जो है क्या हो जाएगी, यह वृत्त हो जाएगी। ठीक, अब तुम सरल रेखा खंडों की सहायता से विभिन्न माप के आयत, वर्ग और त्रिभुज अपनी कॉपी में बनाओ। अब हमें जो है विभिन्न रेखाखंड, रेखाखंड जो है जिसकी लंबाई निश्चित होती है, ठीक, उसे जो है जिस रेखा की लंबाई निश्चित हो उसे रेखाखंड कहते हैं। तो यहाँ पर अब जो निश्चित माप की लंबाई होगी उसी के आधार पर हम जो है विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को अपनी कॉपी पे बनाएंगे। अब आगे हमारा है परिमाप, जिसको जो है perimeter कहते हैं। तो चलिए इसको देख लेते हैं। शबनम के खेत में जानवर घुस आते थे, फसल को नुकसान पहुंचाते थे। शबनम के पिताजी बहुत परेशान थे। उन्होंने अपने खेत में कटीले तार लगवाने की सोची। खेत को एक बार घेरने में कितने मीटर तार लगेंगे? अब यहाँ पर कितने मीटर तार की बात हो रही है, ठीक। तो चित्र को देखते हैं तो ये जो खेत है यह जो है तीस मीटर लंबा है और बीस मीटर जो है ये क्या है, चौड़ा है। चित्र को देखकर खेत का आकार कैसा है, तो खेत जो है हमारा जो है आयत है। ठीक, चलते हैं आगे। आयताकार खेत के किनारे पर कटीले तार लगाए जाने पर खेत के किनारों की कुल लंबाई और चौड़ाई, तो हमको जो है अगर देखना है कि कितने तार लगेंगे तो एक निश्चित बिंदु को हम मान लेंगे। सबसे पहले इधर चलेंगे तीस मीटर, फिर इधर चलेंगे बीस मीटर ऊपर की तरफ, ठीक, यहाँ पर बीस मीटर हो जाएगा। फिर उसके बाद इधर चलेंगे तीस मीटर, फिर इधर आ जाएंगे बीस मीटर। इस प्रकार से जितना तार हमको लगेगा वही जो है हमारा होगा। चलिए अब इसको हम जोड़ लेते हैं। तो कुल लंबाई और चौड़ाई को हम क्या करेंगे, जोड़ लेंगे तीस बीस तीस बीस, मतलब तीस मीटर लंबा है और बीस मीटर चौड़ा है। तो इसको जोड़ेंगे तीन दो पाँच, तीन दो पाँच, तो ये हो जाएगा सौ। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, तीस तीस दो बार है तो यहाँ पर दो का गुणा कर दीजिए और उसके बाद तीस धन यहाँ पर बीस कर दीजिए। तो ये हो जाएगा दो गुणे तीस, बीस जोड़ देंगे पचास हो जाएगा, और ये हो जाएगा पाँच दूनी दस, ये हो जाएगा सौ आपका। इस प्रकार से आप इसको भी लगा सकते हैं। सौ मीटर रस्सी आपको यहाँ पर भी लगेगी और यहाँ पर भी लगेगी। तो सेम वही फार्मूला यहाँ पर एक नया बन के आ जाता है। आयताकार खेत के जो है चारों किनारों की लंबाई का योग जो है सौ मीटर है। शबनम के पिताजी को खेत को एक बार घेरने के लिए कुल सौ मीटर लंबे कटीले तार की ज़रूरत होगी। यही शबनम के आयताकार खेत का जो है क्या है, परिमाप है। परिमाप मतलब किसी दी हुई आकृति के सबसे बाहरी किनारों में जो भी सबसे मैक्सिमम एरिया है उसको आप नाप लेंगे चारों तरफ से, तो वही उसका क्या हो जाएगा, परिमाप। आओ समझें इसे कहते हैं परिमाप। किसी बंद आकृति के सभी किनारों की लंबाई का योग जो है वही उसका जो है परिमाप होता है। किसी बंद आकृति के चारों किनारे जो होंगे उसी को हमको जोड़ देना है, तो वो जो है क्या हो जाएगा, उसका परिमाप हो जाएगा। अगर त्रिभुज है तो तीन किनारे रहेंगे, ठीक। अगर खटभुज है तो ऐसे ऐसे जितनी भी संरचना है, पांच भुजाएं हैं तो पाँच, छः भुजाएं हैं तो छः, इसी प्रकार से आप सबको जोड़ लेंगे तो उसका जो है परिमाप आप आसानी से निकाल सकते हैं। अब तुम इसी प्रकार की विभिन्न आकृतियों के परिमाप निकालो। चलिए देखते हैं। यहाँ पर त्रिभुज है, त्रिभुज की तीन भुजाएं हैं तो हम इसको जोड़ लेंगे, तीन प्लस पाँच प्लस चार, तो इसका जो आंसर आ जाएगा पाँच चार नौ, नौ तीन बारह हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच चार नौ दस ग्यारह बारह हो गया। चलिए आगे देखते हैं, इसको हमको जोड़ना है तो या तो हम सब एक तरफ से जोड़ लें, जैसा आपको हम पहले विधि में बताएं, दस प्लस पाँच दस प्लस पाँच। अब इसको इसको दोनों जोड़ लीजिए आप, तो क्या हो गया ये पंद्रह प्लस पंद्रह, इसको पंद्रह पंद्रह को दो बार जोड़िए या फिर गुणा कर दीजिए, पंद्रह दूनी तीस कर दीजिए या फिर पंद्रह पंद्रह जोड़ दीजिए, पाँच पाँच दस, एक एक दो एक तीन, तो यह हो गया तीस सेमी। ठीक, इसका आपको मात्रक जरूर लिखना है, जो भी इसका मात्रक होगा माप का वो आप यहाँ पर ज़रूर लिखेंगे। और इसकी दूसरी विधि ऐसी ही है, मतलब दो का गुणा करिए, दस प्लस पाँच लंबाई और चौड़ाई को जोड़ दीजिए, वही चीज़ हो जाएगा दो गुणे पंद्रह, जो आप यहाँ पर पंद्रह प्लस पंद्रह किए। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर परिमाप निकालना है तो यहाँ पर वर्ग है, यहाँ पर देख रहे हैं आपकी सभी भुजाएं जो है बराबर हैं, तो इसको आप पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच चार बार करिए, या फिर इसको आप ऐसे कर दीजिए पाँच सेंटीमीटर लंबा कितनी बार, चार बार आप इसको जोड़ेंगे, पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह पाँच बीस, और इसको भी आप जब गुणा कर देंगे पाँच चौका बीस, तो आप बहुत ही आसानी से इसका परिमाप निकाल सकते हैं। दोनों ही आपका जो है सेंटीमीटर में रहेगा। चलिए सरल रेखा खंडों से बनी आकृतियों के परिमाप तुम आसानी से पता कर सकते हो। आप सोचो, तुम किसी चूड़ी का परिमाप कैसे पता करोगे? मान लीजिए ये चूड़ी है, इसका परिमाप कैसे पता करेंगे? तो इसके लिए बहुत अच्छी विधि है। मंगुली ने बताया कि एक धागा लेंगे, उसे जो है चूड़ी के चारों तरफ जो ही इसका बाहरी किनारा है इसके ऊपर लपेट देंगे एक फेरा में, मतलब एक बार में पूरा लपेट देंगे। उसी चूड़ी चूड़ी के किनारों को सटाकर एक चक्कर लपेट देंगे और चूड़ी को एक चक्कर लपेटने के बाद जो धागा होगा उसको वहीं पर काट लेंगे और उस पूरे धागे को जो है, जो यहाँ से यहाँ तक पूरा घूम कर आया है, उसकी लंबाई नाप लेंगे। जो उसकी लंबाई होगी वही उसका जो है परिमाप होगा। इस प्रकार हम अपने आसपास की वृत्ताकार वस्तुओं का भी परिमाप जो है बहुत ही आसानी से ज्ञात कर सकते। अब हमने क्या-क्या सीखा है इसके बारे में देख लेते हैं। किसी बंद आकृति के सभी किनारों की लंबाई योग उसका जो है परिमाप कहलाता है, perimeter. तो आपको पहले ही बताया गया, अगर आयत है, वर्ग है, वृत्त है, जो भी संरचना है, चाहे पंचभुज है चाहे खटभुज हो, जो भी हो, इसके चारों तरफ की संरचनाओं को आपको नाप लेना है, उसके बाद उसको जोड़ देना है, तो वही हो जाएगा उसका योग, वो हो जाएगा आपका perimeter, जिसको बोलते हैं परिमाप। उसके बाद त्रिभुज का परिमाप निकालने के लिए तीनों किनारों की लंबाई का योग आप जोड़ लेंगे, तो वही चीज़ें हैं। वर्ग का परिमाप निकालने का एक फार्मूला है, एक किनारे की लंबाई का चार गुना, मतलब अगर एक भुजा किसी को मान रहे हैं तो उसमें चार गुणे भुजा कर दीजिए, ठीक। तो इस प्रकार से, क्योंकि वर्ग की चारों भुजाएँ आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं, तो इसलिए आप चार गुणे भुजा कर देंगे तो इसका परिमाप निकल जाएगा। या फिर इसको जो है भुजा की जो लंबाई है उसको चार बार जोड़िए, वो आपके ऊपर है, आप किस प्रकार से इसको सॉल्व करना चाहते हैं, जल्दी करना चाहते हैं या उसको स्लो करना चाहते हैं। तो आयत का परिमाप आपको निकालना है, तो इसके लिए दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई, जैसा कि आपको हमने बताया, आयत लंबाई लंबाई, उसके बाद चौड़ाई चौड़ाई। तो इसको जो है आप चाहे जोड़ लीजिए चारों या फिर दो गुणे कर दीजिए, क्योंकि दो लंबाई है तो यहाँ पर लंबाई धन दो चौड़ाई भी है तो यहाँ पर हो गया चौड़ाई, ठीक। तो इस प्रकार से आप दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई कर देंगे तो आपको जो है इसका परिमाप आसानी से मिल जाएगा, आपको पूरा मापने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए आगे देखते हैं। सात सेंटीमीटर एक रेखाखंड अपनी कॉपी पे खींचे, बहुत ही आसान है। आप इंच स्केल लेंगे, इंच स्केल के जीरो बिंदु से ले करके पेंसिल रखेंगे और उसकी लंबाई में जो है आप सात सेंटीमीटर जहाँ पे लिखा है वहाँ पर रोक देंगे, तो इस प्रकार से आपका जो है सात सेंटीमीटर का जो है रेखा खंड आपको आसानी से मिल जाएगा अपनी कॉपी पर। चलिए आगे देखते हैं। दूसरा प्रश्न है जो अभ्यास प्रश्न का है, नीचे दिए गए आयतों का परिमाप निकालो। तो बहुत ही आसान है, आप उसको फार्मूले से ही निकालिए। दो गुणे लंबाई, लंबाई है पाँच धन तीन चौड़ाई हो गई, तो दो गुणे पाँच तीन आठ, आठ दूनी सोलह हो गया ये। ठीक उसी प्रकार से इसको भी निकाल लीजिए, दो गुणे लंबाई सात धन चार तो ये हो गया दो गुणे सात, तीन दस एक, ग्यारह हो जाएगा, सात चार ग्यारह, उसके बाद ग्यारह दूना बाईस, ये भी सेंटीमीटर में हो जाएगा आपका, जो जिसमें दिया है उसका वही ही आपको लिखना है, ठीक। अब नीचे दी गई आकृतियों का परिमाप निकालो, ठीक। अब ये जो है वर्ग आ गया है तो हमने आपको बताया चार गुणे भुजा कर दीजिए, भुजा तीन है तो चार तिया हो जाएगा बारह, ठीक है। और उसके बाद ये त्रिभुज का है तो इसको आपको सीधे जोड़ देना है क्योंकि इसकी सभी भुजाएं जो है असमान हैं, मतलब बराबर नहीं है। इसको पाँच प्लस तीन प्लस दो, तो पाँच तीन आठ, आठ दो दस सेंटीमीटर आप इसको लिख देंगे। इस प्रकार से आप दिए गए क्वेश्चंस को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर चार, खाली जगह भरो, गिनतारा पुस्तक की लंबाई। तो आप जो इंच स्केल होता है जिसको आप स्केल बोलते हैं, स्केल से आप जो है जो सेंटीमीटर वाला एरिया है उससे जो है अपनी पुस्तक की लंबाई नाप लेंगे। जो पुस्तक की लंबाई आएगी वो लगभग 24 सेंटीमीटर आएगी। और गिनतारा पुस्तक की उसी प्रकार से चौड़ाई आप नाप लेंगे तो चौड़ाई जो है अगर आप जोड़ेंगे तो वो जो है सेंटीमीटर इंच के इंच स्केल की सहायता से आप उसको जब निकालेंगे तो ये जो है 19 सेंटीमीटर के लगभग आएगी। अब गिनतारा पुस्तक का परिमाप निकालना है, यहाँ पर आप करेंगे दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई, क्योंकि ये आयत है, ठीक, इसकी इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों, तो ये जो है दोनों लंबाइयाँ होंगी 24 और ये दोनों जो है चौड़ाइयाँ होंगी 19। इसको आप देख लेंगे, दो गुणा कर देंगे, नौ चार तेरह के तीन हासिल लगा एक, दो एक तीन एक चार, तो ये हो गया तिरालीस। अब तिरालीस में जो है हम दो का गुणा करेंगे तो तीन दूना छः हो जाएगा, फिर चार दूना आठ, आठ सेंटीमीटर जो छियासी सेंटीमीटर जो है इसका हो जाएगा परिमाप हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसको जो है आसानी से प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा, आप इसको अच्छे से सीखे होंगे। अगर कोई कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल पर बने रहें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Okay, good bye and take care.